नमस्कार। आज एक फिर नई बुक समरी के साथ हम लोग बात करेंगे रिच डैड और पुअर डैड के बारे में। तो रॉबर्ट टी कियोसाकी द्वारा लिखी गई ये जो पुस्तक है Rich Dad Poor Dad में पैसों का मैनेजमेंट कैसे करना चाहिए, ये बहुत अच्छे से बताया गया है। तो अगर आप मैनेजमेंट में कहीं ना कहीं चूक जाते हैं तो this summary is going to be a life changing summary for you. Rich Dad Poor Dad किताब पैसों के बारे में अमीर लोग और गरीब लोग अपने बच्चों को क्या सिखाते हैं, इसके बारे में संपूर्ण जानकारी हिंदी में है। हर कोई इंसान अमीर बनना चाहता है। सभी का सपना होता है कि उनके पास बहुत पैसा हो, बहुत गाड़ियाँ हों, बड़े बड़े बंगले हों, शोहरत हो, सब कुछ हो। यह सपना तो सभी लोग देखते हैं, लेकिन बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो इस मुकाम तक पहुँच पाते हैं। ऐसा नहीं है कि लोग मेहनत नहीं करते। अब आप एग्जाम्पल ले लीजिए, अगर कोई डेली वेज वर्कर है, मजदूर है, तो वो कितना श्रम करता है, कितना परिश्रम करता है, परंतु उसकी आय एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर जो अगर पाँच छः घंटे काम करता है उसके कंपैरिजन में कम ही होती है, है ना। कि बेशक कोई कड़ी मेहनत भी करते हैं, पर पैसों का मैनेजमेंट फिर एक बहुत बड़ा फैक्टर होता है, एक बहुत ज़्यादा रोल प्ले करता है। इस वजह से लोगों के अमीर बनने के सपने पूरे ही नहीं हो पाते। बचपन से ही हमारे दिमाग में एक बहुत गलत बात डाल जी, डाल दी जाती है, वो ये है कि अगर आप अच्छे से पढ़ाई करोगे तो अच्छे मार्क्स लेकर आओगे और फ्यूचर में अच्छी जॉब मिलेगी और बहुत सारे फिर आप पैसे कमा सकते हो। लेकिन हमारे देश में बहुत से ऐसे लोग हैं जो ज़्यादा पढ़े लिखे हैं और अच्छी नौकरी में भी हैं, फिर भी वित्तीय तौर पर मजबूत नहीं है। अब इसके पीछे के कारण क्या है? सबसे बड़ा कारण है कि हम मैनेजमेंट कैसे करते हैं पैसों की, उनको कहाँ व्यय हो रहा है, कहाँ से आ रहे हैं, सब चीज़ें डिपेंड करती हैं। वहीं दूसरी तरफ एक इस तरह के भी लोग हैं जो ना तो अच्छे से पढ़ाई किए होते हैं और ना ही किसी के अंडर जॉब करते हैं, परंतु इतने वे अमीर होते हैं कि गिनती ही बहुत लोगों से उनकी आगे होती है। इसका सबसे अच्छा उदाहरण है धीरू भाई अंबानी जी। मतलब हम ये कह सकते हैं कि कोई भी व्यक्ति सिर्फ पढ़ाई और नौकरी के दम पर ही गरीब या अमीर नहीं हो सकता। उसके लिए फाइनेंशियल मैनेजमेंट को समझना बहुत ज़रूरी है। तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट रॉबर्ट कियोसाकी के द्वारा लिखी गई इस बुक के ज़रिए हम समझते हैं। तो जो रॉबर्ट हैं उनके दो पिता हैं, जिनमें से एक अमीर हैं और एक गरीब हैं। अब आप सोचेंगे कि दो पिता कैसे? एक तो उनके जन्मदाता थे जो गरीब घर से बिलोंग करते थे और दूसरे उनके बेस्ट फ्रेंड के पिता थे, ठीक है, जिन्हें रॉबर्ट अपना माता, रॉबर्ट अपना पिता मानता था। एक पिता जो गरीब है, बहुत ही ज़्यादा पढ़े लिखे हैं, और उनके दूसरे पिता जो अमीर हैं, उन्होंने अपने स्कूल की पढ़ाई भी पूरी नहीं की। दोनों ने अपनी ज़िंदगी में बहुत कड़ी मेहनत की थी और दोनों ही अपने क्षेत्र में सक्सेस की प्राप्ति भी कर चुके थे। पैसों को लेकर उन दोनों की राय बिल्कुल अलग थी।
कुछ पॉइंट्स है जिससे हम समझते हैं। अब सोच पर अगर हम देखें तो रॉबर्ट के जो पहले पिता थे, उनका मानना था कि कोई भी वस्तु खरीद नहीं सकते, जबकि दूसरे पिता इस बात से चिढ़ते थे। दूसरे पिता रॉबर्ट को हमेशा समझाते थे कि तुम किसी चीज़ को कैसे खरीद सकते हो, इस बारे में सोचो। पहले पिता की सोच नकारात्मक है और दूसरे की प्रश्नवाचक सोच है। नकारात्मक सोच को वहीं पर खत्म कर देता है। बात शुरू होने से पहले ही विचार को ही दबा देता है कि हम इसको खरीद ही नहीं सकते कि ये महँगा है। बल्कि दूसरा पर्सपेक्टिव अगर देखा जाए तो हम उसको कैसे खरीद सकते हैं, हम कहाँ से पैसे बचा करके किसी और चीज़ में इन्वेस्ट कर सकते हैं। जब कोई व्यक्ति अपने दिमाग में ये सोच लेता है कि वो किसी वस्तु को खरीद ही नहीं सकता तो उसका दिमाग भी काम करना बंद कर देता है। जब हम उसको खरीदने की चाह रखते हैं तो हम उसके लिए रास्ता भी निकाल लेते हैं, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि दिमाग को नकारात्मक चीज़ों से दूर रखना चाहिए और दिमाग को उसका काम करने देना चाहिए कि जो दिमाग एक्टिव है और धीरे धीरे वो स्ट्रांग होता जाएगा और जहाँ पर हमें अपना श्रम लगाना है, जिस दिशा में लगाना है, वहाँ पर एनर्जी चैनलाइज होगी। दूसरा पॉइंट है जोखिम। रॉबर्ट के पहले पिता का मानना था कि आपको जोखिम बिल्कुल नहीं उठाना चाहिए। You should not take risk in life, life should be played easily. आप अच्छे से पढ़ाई करो, मार्क्स लाओ और सेफ और सिक्योर जॉब करो। वहीं दूसरी ओर जो रॉबर्ट के दूसरे पिता थे, वे ये सिखाते थे कि जोखिम को कैसे मैनेज करना है वो आपको आना चाहिए। अगर आपको जोखिम मैनेज करनी आ गई तो आप रिस्क उठाएँगे तो भी आपके ऊपर कोई खतरा नहीं है। पढ़ाई कम करो और अपने पैसों को काम पर लगाओ, ठीक है। संपत्ति और दायित्व में अंतर का पता होना, यह है तीसरा पॉइंट। हमें अपनी संपत्ति और हमारे जो कर्तव्य हैं, हमारे जो दायित्व हैं, उनका पूरा ज्ञान होना चाहिए। जो हमारे पास संपत्ति से धन में वृद्धि होती है, दायित्व से धन या पैसों की कमी आती है, ठीक है। अगर आप अमीर बनना चाहते हैं तो आप संपत्ति खरीदें, ज़मीन, बॉन्ड, शेयर, इन्वेस्टमेंट एटसेट्रा। और अगर आप गरीब ही रहना चाहते हैं तो आप दायित्व पर खरीदें, अपने पैसे खर्च करें। लोन पर लिया गया फर्नीचर, गाड़ी, लग्जरी प्रोडक्ट्स जो टेम्पररी हैं, टाइम टू टाइम चेंज करने पड़ेंगे, ठीक है। अब आप दायित्व को देखकर कंफ्यूज मत होना। आप फर्नीचर या गाड़ी खरीदते हैं तो उससे आपको किसी भी तरह की इनकम नहीं होगी। वहीं आपकी कोई रेंटल ज़मीन है, आपने गाड़ी रेंट पर दी है, कुछ भी, उससे और भी सेकेंडरी पैसे जो हैं वो कमाए जा सकते हैं। ऐसा यहाँ पर मत है रॉबर्ट का। सबसे पहले खुद को पेमेंट करना है। रॉबर्ट के दूसरे पिता उन्हें यही समझाते थे कि सबसे पहले अपनी कमाई का हिस्सा अपने लिए रखें और उन पैसों से अपने लिए ऐसी संपत्ति खरीदें जो आपको आय प्रदान करे, जो आपको रिटर्न दिलवाए।
और अपनी गलतियों से सीखना है पांचवा पॉइंट। रॉबर्ट के दोनों पिता नहीं उन्हें ये बात सिखाई कि यदि आप एक बार गलती करते हैं तो उस गलती की पुनरावृत्ति दोबारा कभी न करें। अपनी गलती से सीखें और उसको न दोहराएँ, ऐसा आप प्रयास करें। नेक्स्ट आता है पैसे के लिए काम। रॉबर्ट के अमीर पिता का मानना था कि हमें पैसे के लिए काम नहीं करना चाहिए, मतलब पैसों के पीछे नहीं भागना चाहिए, बल्कि पैसे को हमारे लिए काम करवाना चाहिए। वही रॉबर्ट के जो दूसरे पिता थे वो पैसे कमाने के लिए दबाव डालते थे, ठीक है। मौके की पहचान करना, सभी को सही मौके की पहचान करनी चाहिए। यदि आप सही मौके की पहचान नहीं कर पाते हैं तो आपको कहाँ से किस तरह से अमीर बनने के रास्ते मिलेंगे वो सब बंद हो जाएँगे। Because अगर गलत जगह पे गलत टाइम इन्वेस्ट किया आपने तो वो आपको गलत रिजल्ट्स दे सकता है। उदाहरण के लिए एक आदमी एक सड़क से गुजर रहा था, वहाँ पर कुछ घर के सामने बोर्ड लगा हुआ था कि हाउस फॉर सेल। उस समय मंदी का दौर चल रहा था, पर वह आदमी बिना घबराए हुए इस मौके को अपने हाथ से नहीं जाने देता और एक अच्छा खासा घर बहुत ही कम कीमत पर खरीद लेता है। कुछ दिनों के बाद मंदी का दौर खत्म हुआ और उस घर को उसने दुगनी कीमत पर बेच दिया। तो इस तरह से आपको अपॉर्चुनिटीज़ ढूंढनी है जो आपको बाद में हेल्प करेंगी। नेक्स्ट है पैसों को सहेजने की समझ होना। वैसे तो सभी लोग पैसे को सहेज कर रखते हैं, पर यहाँ सहेजने का अर्थ अपनी अलमारी या गुल्लक में पैसे रखना नहीं है। यहाँ पर सहेजने का अर्थ है कि आप पैसों को ऐसी जगह पे इन्वेस्ट कीजिए जहाँ से आपको उससे मुनाफा हो। साथ ही साथ एक ये भी ध्यान रखिए कि पैसे को ऐसी जगह खर्च ना किया जाए जिससे किसी भी तरह की इनकम ना हो। अब कुछ चीज़ें तो होती हैं जो नेसेसिटी होती हैं लाइफ जीने के लिए, परंतु ऐसी चीज़ों पर बहुत ज़्यादा पैसे इन्वेस्ट नहीं करने चाहिए जिससे हमें रिटर्न न हो, ऐसा ये रॉबर्ट का अपनी बुक के द्वारा कहना है। इस बात से फ़र्क नहीं पड़ता कि आप कितना पैसा कमा रहे हैं, बल्कि बात ये फ़र्क पड़ने वाली है कि आप उन पैसों को कहाँ और कैसे खर्च कर रहे हैं। नेक्स्ट आता है कि हम लोग इस बुक से कम्प्लीटली कंक्लूड क्या करते हैं कि हमें किस समय पर, कहाँ पर, किस तरह से इन्वेस्टमेंट करनी है, हमें जोखिम उठाना और उसको कैसे मैनेज करना है वो कैसे देखना है, हमें किस तरह का माइंडसेट रखना है, हमें किसी चीज़ का रास्ता कैसे खोजना है वो देखना है। इस किताब में ऐसी अन्य बातों का जिक्र किया गया है जिससे हमारा एक माइंडसेट चेंज हो जाए कि हम हर चीज़ को एक ऑप्टिमिस्टिक अपॉर्चुनिटी के रूप में देखें, ऐसा रॉबर्ट अपनी किताब में कहते हैं। और उसका फिर हम एक अच्छा रिटर्न कैसे पा सकते हैं, किस तरह से हम अपनी मनी को, अपने रिसोर्सेज को इन्वेस्ट कर सकते हैं कि इन द लॉन्ग रन वो हमारे लिए हेल्पफुल हो। और यही कुछ डिफरेंसेस हैं जो सेम काम करते हुए भी एक इंसान को उसी स्टेचर पर रखते हैं और दूसरे को अपलिफ्ट कर देते हैं। तो अगर हम ये इंटेलिजेंसी अपने खर्च करने में, अपने टाइम को इन्वेस्ट करने में भी लगाएं तो भी हमारी जो स्टेटस है वो बहुत हद तक चेंज हो सकती है। आशा करती हूँ कि ये आज की जो बुक समरी थी और रॉबर्ट की जो Rich Dad Poor Dad book की जो समरी मैं आप तक अच्छे तरह से डिलीवर कर पाई हूँ। कमेंट्स में आप बता सकते हैं कि अगली कौन सी बुक आप लोग देखना चाहेंगे। आशा करती हूँ आपको इस वीडियो से कुछ जानकारी प्राप्त हुई होगी। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। नमस्कार।